Chapter money. आज मैं आप सभी को पढ़ाने वाला हूँ मनी चैप्टर। इस चैप्टर में हम लोग कवर करने वाले हैं मनी क्या है, मनी के नेचर क्या है, मनी का रोल क्या है। चलिए शुरू करते हैं इस चैप्टर को। The history of the Indian currency notes and its evolution. Money chapter को स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूँगा कि थोड़ी सी हिस्ट्री डिस्कस कर ली जाए कि हमारे देश में जो करेंसी यूज होती है वो कॉइन्स हैं और पेपर नोट्स हैं, ये हमारे देश में कब आई और कैसे इनका स्टार्टिंग हुआ। तो जैसे कि आप सभी को पता है, हम लोग डिस्कस करते हैं, जब हम करेंसी की बात करते हैं तो इंडिया में हम लोग रुपी वर्ड यूज करते हैं कि दस रुपी का नोट, टेन रुपी का नोट, ट्वेंटी रुपीज का नोट। तो रुपी वर्ड हम बहुत यूज करते हैं। क्या आपने सोचा है कभी कि रुपी वर्ड कहाँ से आया है? ये रुपी वर्ड हमने संस्कृत से लिया है। संस्कृत में बोलते थे इसको रुपया। ओके, तो संस्कृत वर्ड जो रुपया है, रुपया का मतलब होता है सिल्वर। ऐसी कोई वस्तु जो चांदी से बनी हो, कोई भी ऐसी वस्तु जो चांदी रूप में हो, हम उसको क्या बोलते थे? रुपया। तो रुपया वर्ड हमने इसलिए यूज किया कि जो सिक्स्थ सेंचुरी से पहले हम लोग बार्टर सिस्टम करते थे। बार्टर सिस्टम के टाइम पे कौड़ियां भी यूज होती थी, कौड़ियां लाइक शंख, सीपियां। तो उसके बाद फोर्थ से लेके सिक्स सेंचुरी के बीच में, बीसीई की बात कर रहा हूँ, वहां पे क्या होता था कि महाजनपदाज में छोटे छोटे किंगडम हुआ करते थे हमारे नॉर्दर्न इंडिया में। आयरन एज का टाइम था, तो वहां पे पाया गया कि जो कॉइन्स यूज किए जाते थे उस समय काल में वो होते थे हमारे पास सिल्वर के। तो इसी दौरान सिल्वर के जो कॉइन्स यूज होते थे उनको हम लोग क्या बोलते हैं? रुपया। रुपया मतलब जो ऐसी कोई वस्तु जो चांदी से बनी हो, तो रुपया जो वर्ड है वहां से लिया गया, जिसको आज हम रुपी बोलते हैं। ओके, तो उस जमाने में, उस समय काल में हम लोग क्या यूज करते थे, एक कॉपर के और सिल्वर के कॉइन्स यूज करते थे ट्रांजैक्शन करने के लिए। उससे पहले बार्टर सिस्टम होता था। बार्टर सिस्टम से आप सभी को पता है कि हम गुड्स एक्सचेंज करते थे गुड्स के लिए, और जो भी वहां पे ट्रांजैक्शन होता था वो गुड्स में होता था। उसके बाद लेटर ऑन सिविलाइजेशन आगे बढ़ी, फिर धीरे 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 हमने गोल्ड गोल्ड का भी इस्तेमाल किया, और आते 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 सिक्सटीन सेंचुरी सेवनटीन सेंचुरी में बुलियंस भी यूज होने लग गए थे, चांदी की, सॉरी गोल्ड की, ठीक है, बुलियंस भी यूज होते थे। फिर क्या हुआ, धीरे धीरे एटीन सेंचुरी में आके इंडिया में, भारत में पहला जो नोट है पेपर करेंसी वो इंट्रोड्यूस कर दिया ब्रिटिशर्स ने। अब इंडिया में अब क्या चलता है, अब भी पेपर करेंसी चलती है, कॉइन्स भी चलते हैं, बट अब जो कॉइन्स है वो सिल्वर के नहीं होते, ठीक है, सिल्वर कॉइन्स नहीं होते थे, कॉपर कॉइन्स नहीं होते, ठीक है। तो अब एटीन सेंचुरी में आकर, मतलब आज से 200, 250, 300 साल पहले एटीन सेंचुरी में हमारे इंडिया में द बंगाल बैंक, जो पहला बैंक था हमारे देश में, ओके, जब ब्रिटिशर्स आए थे इंडिया में, तो बंगाल बैंक जो था इंडिया में, उसने पहली बार इंडिया में क्या किया था, पेपर करेंसी को इंट्रोड्यूस किया था। ओके, तो कौन लाया था पेपर करेंसी? ब्रिटिशर्स लाए थे।
तो अभी हमने जो भी पीछे डिस्कस किया है उसका इंपॉर्टेंस यही था कि आप लोगों को थोड़ा एक आइडिया लग जाए कि मनी जो है, करेंसी है, ये किस किस समय काल से आ रही है और आज भी हम इसका इस्तेमाल करते हैं, आने वाले टाइम में भी इसका इस्तेमाल होगा। तो आप सभी को सभी, आप सभी को ये थोड़ा आइडिया लग गया होगा। तो आप आगे डिस्कस करते हैं हम लोग what is money and its function. 1940 में एक इकोनॉमिक्स थे, उनका नाम था क्राउदर। क्राउदर ने एक, एक बहुत अच्छी डेफिनेशन दी है जो कि बहुत हेल्पफुल होगी, आप लोग एग्जाम में भी इसका यूज कर सकते हो इस डेफिनेशन का। According to Crowther, money can be defined as anything that is generally accepted as medium of exchange and at the same time it act as a measure and store of value. Okay, बहुत अच्छी डेफिनेशन है, बहुत यूजफुल डेफिनेशन है, आप इसका जरूर यूज कीजिएगा। फंक्शंस ऑफ मनी, तो मनी का जो आ, काम है वो चार फंक्शंस में डिवाइड कर दिया गया है। पहला फंक्शन है मीडियम ऑफ एक्सचेंज, दूसरा फंक्शन है मेजर ऑफ वैल्यू, तीसरा फंक्शन है स्टैंडर्ड ऑफ डेफर्ड पेमेंट्स, चौथा फंक्शन है स्टोर ऑफ वैल्यू। इन फंक्शन को हम आगे एक एक करके डिस्कस करेंगे। ओके, हमारा पहला फंक्शन जो है मनी का वो है मीडियम ऑफ एक्सचेंज। तो मीडियम ऑफ एक्सचेंज का मतलब क्या होता है? मीडियम ऑफ एक्सचेंज का मतलब जब आपके पास एक मीडियम हो, जब आपके पास एक कुछ करेंसी हो या कुछ मनी हो कि जिसके थ्रू आप किसी भी कमोडिटी को मार्केट में जाके परचेज कर सकते हो। बट एक सिचुएशन अगर हम सोचें कि बार्टर सिस्टम में तो ये पॉसिबल ही नहीं होता था। बार्टर सिस्टम में क्या होता था? बार्टर सिस्टम में आपको जो प्रोडक्ट चाहिए, आपको जो गुड्स चाहिए, मार्केट में आप उसको ढूंढते थे कि वो प्रोडक्ट किसके पास अवेलेबल है। फिर उसके पास आप उससे, आप उसको जाके कन्विंस करते थे कि आपको उस प्रोडक्ट का कितना यूज है और आपको इस प्रोडक्ट को एकदम इमीडिएटली आपको चाहिए ताकि आपका जो काम है वो इसी प्रोडक्ट से हो सकता है। बट वहाँ पे जो एक्सपेक्टेशन है अगले बंदे की जो सामने खड़ा है जिससे आप वो प्रोडक्ट ले रहे हैं, उसकी भी कुछ एक्सपेक्टेशन है कि आपको उसे भी कोई प्रोडक्ट देना है। आज के टाइम में क्या होता है, हम तो मनी दे देते हैं और वो प्रोडक्ट ले लेते हैं, बट उस टाइम पे ऐसा नहीं होता था। तो वहाँ पे जो प्रॉब्लम आती थी वो मैंने डिस्कस कर रखा है यहाँ पे, lack of double coincidence of want. जैसे आप देख सकते हो, आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, लेफ्ट साइड पे एक पॉइंट दे रखा है lack of double coincidence of want. तो lack of double coincidence of want is the perfect example of medium of exchange at that time in barter system. क्या होता था एक बार डिस्कस करते हैं, एक बार पढ़ लीजिए मेरे साथ। If a person want to have a good, he must have to offer the desired good of the specific quantity and quality with whom his wants coincide. मतलब जिस, जिस इंसान से आप उस समय में, जो बार्टर सिस्टम का समय था, उस समय में अगर आप किसी किसी भी व्यक्ति से आप अपने सामान को क्या करना चाहते थे, बदलना चाहते थे, तो आपको उसके साथ भी, आपको उसके साथ भी वही सामान, वही प्रोडक्ट आपको एक्सचेंज करना पड़ेगा जो स्पेसिफिक क्वांटिटी का और क्वालिटी का जो सामने वाला जो इंसान है वो चाह रहा है। तो जब ही वो प्रोडक्ट आपको देगा जो आपको चाहिए, ठीक है, आपको जो प्रोडक्ट चाहिए उस इंसान से वो आपको जब भी मिल सकता है जब आप उनको वो प्रोडक्ट देंगे जो स्पेसिफिक क्वांटिटी और क्वालिटी उनकी डिजायर में है, ठीक है। जब भी अगर ये कोइंसाइड हो गया, ये कोइंसाइड हो गया तो ही एक्सचेंज हो सकता था, अदरवाइज ये बहुत ही मुश्किल प्रोसेस था कि एक्सचेंज हम कर पाए, ठीक है। तो वहाँ पे प्रॉब्लम थी lack of double coincidence of wants हम बोलते हैं, ठीक है। It seems very डिफिकल्ट टाइम, वो बहुत बहुत टाइम, वो बहुत डिफिकल्ट टाइम था लोगों को एक्सचेंज करने में, बहुत प्रॉब्लम होती थी, ठीक है। तो इस एक्सचेंज को किसने हटाया? मनी ने। तो मनी सॉल्व द प्रॉब्लम। अपनी राइट, राइट हैंड साइड देखिए स्क्रीन पे, money solve the problem. Money ने प्रॉब्लम को कैसे ठीक किया, एक बार पढ़िए मेरे साथ। The most important function of money is that it serve as medium of exchange. तो जो मनी है उसने मीडियम ऑफ एक्सचेंज का काम किया, उसने एक माध्यम रखा एक्सचेंज का कि अगर आप अब, अभी आप देखिए आपको कोई सामान चाहिए तो आप किसी मार्केट में किसी भी दुकान में जाइए, वहां पे पैसे दीजिए, रुपए दीजिए और सामान को परचेज कर लीजिए, ठीक है। तो बट उस दौरान जब बार्टर सिस्टम का समय था उस, उस दौरान ये पॉसिबल नहीं होता था। तो मनी ने ये बहुत, अ, प्रॉब्लम सॉल्व कर दी है। पढ़िए मेरे साथ आगे। Now a person is able to buy और sell their goods with the help of money. There will be no more difficulty in the exchange system because money has eliminated the problem of double coincidence of wants. Okay? हमारा जो नेक्स्ट फंक्शन है मनी का वो है measure of value. Measure of value को हम लोग यूनिट ऑफ अकाउंट भी बोलते हैं। एक्चुअली ऐसा होता था कि बार्टर सिस्टम हम डिस्कस कर रहे हैं, बार्टर सिस्टम में क्या होता था, सब गुड्स के बदले गुड्स एक्सचेंज करते थे अपनी, अ, नीड्स एंड वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए। तो उस टाइम क्या होता था, किसी भी गुड्स की जो वैल्यू है वो एक्यूरेट और डिफाइन नहीं कर सकते थे हम लोग कि ये पर्टिकुलर जो कमोडिटी है इसका कितना वर्थ है, इसका कितना वैल्यू है। तो उस टाइम एक प्रॉब्लम होती थी मेजर ऑफ वैल्यू में, प्रॉब्लम होती थी, वहां पे lack of measure of value था। तो आइए डिस्कस करते हैं। लेफ्ट साइड, अ, अपने लेफ्ट साइड देखिए स्क्रीन पे, यहाँ पे लिखा एक पॉइंट है कि, अ, lack of measure of value. तो under barter system there was no standard unit of account to value in which the price could be measured. Due to this the problem, uh, this problem the value determination between goods and the unfair और लार्ज, कि यहाँ पे जो गुड्स और उसकी वैल्यू होती थी ना वो अनफेयर होती थी। अनफेयर मतलब कि जो पर्टिकुलर कमोडिटी जो एक्सचेंज हुआ है किसी और कमोडिटी के लिए वो अनफेयर वैल्यू पे हुए हैं। ऐसा मोस्टली होता था कि अनफेयर वैल्यू पे लगता था कि आपने अगर आज के टाइम पे तो अनफेयर नहीं है, आज के टाइम पे तो मनी है, आप हर किसी कमोडिटी का एक अपना कॉस्ट है और एक अपना प्राइस है जो, उम, स्पेशली उस पे उसकी वर्थ बताता है। तो आज के टाइम तो प्रॉब्लम नहीं होती थी, बट पहले के टाइम में प्रॉब्लम होती थी कि हम किसी प्रोडक्ट की जो वैल्यू है वो मेजर नहीं कर पाते थे एक्यूरेटली, हमें नहीं पता था इसकी कॉस्ट क्या है और ये मार्केट वैल्यू क्या है इसकी, तो वहाँ एक प्रॉब्लम आती थी। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कौन लाया? इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन फिर से मनी ने इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन सॉल्व किया। राइट हैंड साइड देखिए अपने स्क्रीन पे, money solve the problem. How? Another most important function of money is that it serve as measure of value. अब मनी जो है वो काम कर रहा है मेजर ऑफ वैल्यू की तरह। अब मार्केट में आप देखेंगे कितने प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं, हर प्रोडक्ट जो है एक दूसरे से अलग वैल्यू का है, अलग क्वालिटी का है, अलग क्वांटिटी का है। तो क्वालिटी और क्वांटिटी के अकॉर्डिंग एक प्राइस सेट किया गया है मार्केट में, ठीक है। तो वहां पे एक मेजर ऑफ वैल्यू पता लगता है हमें कि भैया हर एक कमोडिटी जो मार्केट में अवेलेबल है इस टाइम वो सेम प्राइस का नहीं है। ओके, तो प्राइस अलग है, क्वांटिटी भी अलग मिलेगा उसके साथ और उसकी क्वालिटी भी अलग मिलेगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
It means money is now used to measure the value of goods and services which are available in the market. जिससे क्या होगा, comparisons are also possible among differentiated products. Differentiated products मतलब एक जैसे दिखने वाले सामान, लाइक आप टूथपेस्ट में बात करो, कॉलगेट हो गया, पेप्सोडेंट हो गया, ये डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट्स हैं, तो इनके प्राइस सेम तो नहीं है, इनकी कॉस्टिंग अलग है, इनकी ब्रांडिंग अलग है, जिस हिसाब से डिफरेंट डिफरेंट प्राइस चार्ज करते हैं अपने प्रोडक्ट्स की। तो यहाँ पे मनी ने एक प्रॉब्लम सॉल्व कर दी है, जो प्रॉब्लम है यूनिट ऑफ अकाउंट की, मेजर ऑफ वैल्यू की, जो कि बार्टर सिस्टम में एक बहुत बड़ा दुविधा होता था लोगों को कि कैसे हम किसी वैल्यू को कितना मेजर करें और कितनी इसकी वैल्यू दी जाए, इस वैल्यू पे कितना, अ, गुड्स दिया जाए। बट आज के टाइम में ये पॉसिबल हो गया है with the help of money. Standard deferred payment, ये मनी का तीसरा फंक्शन है स्टैंडर्ड डेफर्ड पेमेंट, जिसका मतलब है future payments, contractual payments. Future payments, contractual payments का मतलब है कि आज हम जो, अ, बैंकिंग ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, बैंकिंग से जो हम, अ, बैंकिंग का जो इस्तेमाल कर रहे हैं, उससे क्या होता है कि फ्यूचर में हम पेमेंट्स करते हैं। जैसे आज हम कोई, अ, गुड्स या कमोडिटी, आज हमने एक ईएमआई पे कुछ खरीद लिया जिसका पेमेंट मैं फ्यूचर में करूंगा, एक महीने बाद करूंगा, जो क्रेडिट ट्रांजैक्शन पे होती हैं, ओके, तो ये एक स्टैंडर्ड डेफर्ड पेमेंट है। आज के टाइम में ये पॉसिबल है, बट हम बात कर रहे हैं बार्टर सिस्टम की। बार्टर सिस्टम में स्टैंडर्ड डेफर्ड पेमेंट नहीं होता था, क्योंकि बहुत ही, बहुत ही इंपॉसिबल जैसा टास्क था बार्टर सिस्टम में स्टैंडर्ड डेफर्ड पेमेंट्स का आना। ठीक है, आप अपने लेफ्ट साइड देखिए स्क्रीन पे, यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं हम lack of standard deferred payments. Under barter system there was lack of standard deferred payments. It means people are facing difficulty of future payments. Of course कि गुड्स की कमोडिटी फ्यूचर में कैसे कर सकते हो, अगर गुड्स पेरिशेबल नेचर का हुआ, पेरिशेबल नेचर का मतलब आपका फ्रूट्स, आपके वेजिटेबल्स जिनका जो लाइफ स्पैन है बहुत ही कम है, तीन चार दिन में वो खराब हो जाएगा। तो अ-, अगर आपको, अगर आप किसी से, अ, कुछ वेजिटेबल्स आपने लिए हैं, उसके बदले कुछ आपने प्रोडक्ट दिया है, तो उसको आप सेम क्वालिटी स्पेसिफिक क्वांटिटी कैसे आप दे पाएंगे एक महीने बाद, क्योंकि वो प्रोडक्ट पेरिशेबल है, वो खराब हो जाएगा। ठीक है, कुछ टाइम बाद खराब हो जाएगा वो। तो यहाँ पे जो प्रॉब्लम आती थी वो फ्यूचर ऑब्लिगेशन की थी, फ्यूचर, फ्यूचर पेमेंट्स की थी, कॉन्ट्रेक्चुअल पेमेंट्स की थी। ठीक है, बट ये मनी ने, मनी के वैल्यूएशन ने इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया है, क्योंकि अब हमारे पास बैंकिंग सिस्टम है। उस टाइम बैंकिंग सिस्टम तो सोच भी नहीं सकता था कोई बैंकिंग सिस्टम भी होगा, बट आज की डेट में मनी ने प्रॉब्लम सॉल्व किया है। राइट साइड देखिए स्क्रीन पे, money solve the problem, money solve the problem of standard deferred payment. कैसे? Money perform this function of standard deferred payments because it values remain stable. In modern economy, large number of credit transaction involving huge payments, future payments are made daily. आप सभी ने कभी ना कभी किसी ना किसी से उधार तो लिया है, ठीक है, और वो उधार आपने फ्यूचर में पेमेंट भी करी होगी उसकी। तो standard deferred payment as a money काम कर रहा है, बट बार्टर सिस्टम में वो चीज काम नहीं कर सकती थी। ठीक है, तो मनी ने यहाँ पे स्टैंडर्ड डेफर्ड पेमेंट को एनकरेज किया है, और ये बैंकिंग सिस्टम भी इसकी वजह से ही आया है। जो लोन्स मार्केट में इतने अवेलेबल हैं, ये स्टैंडर्ड डेफर्ड पेमेंट्स की ही वजह से हैं। बार्टर सिस्टम में ऐसा नहीं होता था। ठीक है, तो हमने यहाँ पे दोनों को डिफरेंशिएट किया है कि बार्टर सिस्टम में क्या प्रॉब्लम थी स्टैंडर्ड डेफर्ड पेमेंट्स को लेकर, और मनी ने इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया है। तो money perform this function of standard deferred payment.
Store of value, store of value हमारा लास्ट फंक्शन है मनी का, जो, जिसका मतलब ये है कि आप किसी भी वैल्यू को स्टोर कर सकते हो। आज की डेट में ये पॉसिबल है कि हम किसी भी कमोडिटी को, चाहे वो पेरिशेबल हो, ठीक है, या ड्यूरेबल हो या नॉन ड्यूरेबल हो, हम उसको स्टोर कर सकते हैं लॉन्ग पीरियड ऑफ के, लॉन्ग पीरियड टाइम के लिए, ठीक है। तो बट बार्टर सिस्टम में पॉसिबल नहीं होता था। बार्टर सिस्टम में mostly in case of perishable जो आइटम्स होते थे लाइक वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, ये मिल्क, ये सब चीज़ें बहुत जल्दी खराब हो जाती थी, ठीक है। बट आज के डेट में आपके पास पेरिशेबल गुड्स को रखने के लिए आपके पास रेफ्रिजरेटर्स हैं, जिसपे आप इसको कुछ दिनों के लिए तो आप इनको बचा सकते हो, सेव कर सकते हो। तो एक बार डिस्कस कर लेते हैं। आपने लेफ्ट साइड देखी स्क्रीन पे, lack of store of value. तो यहाँ हम पढ़ेंगे कि बार्टर सिस्टम में क्या प्रॉब्लम आती थी, स्टोर ऑफ वैल्यू क्यों नहीं कर पाते थे, डिस्कस करते हैं। Under barter system there was lack of store of value with perishable goods like milk, vegetables etcetera. Saving was not possible in that period of time for unknown situations of life. कि आने वाले टाइम पे आ, क्या हो जाएगा, कल गर्मी ज़्यादा होगी या कुछ ऐसा कोई सीजन चेंज हो जाए या फिर आ, कुछ भी ऐसा हो सकता था जिसकी वजह से आपका सामान खराब हो जाए, घर पे कोई चूहा है उसने सामान खा लिया, तो जिस वजह से कि आप इनको स्टोर नहीं कर पाते थे उस टाइम, जो वेजिटेबल फ्रूट्स स्टोर नहीं कर पाते थे कुछ, और ज़्यादा भी नहीं एक्सचेंज कर पाते थे इन चीज़ों को, क्योंकि आपको डर था कि पेरिशेबल है, खराब हो जाएगा। बट आज की डेट में ये पॉसिबल है, आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप मार्केट में जाके परचेज कर लीजिए, आप उनको मनी देंगे वो आपको प्रोडक्ट दे देंगे, आपको कम चाहिए तो कम लीजिए, ज़्यादा चाहिए तो ज़्यादा लीजिए, अगर आपको, क्योंकि आप इस टाइम स्टोर कर सकते हो, ठीक है। तो money had solve the problem of store of value. Discuss करते हैं यहाँ पे राइट साइड आपके स्क्रीन पे, money solve the problem. Wealth can be stored in the form of gold, money, house, property, factories, bond और शेयर एक्सेट्रा। आप वेल्थ को देखो कैसे स्टोर कर सकते हो। वेल्थ क्या क्या हो सकता है आपका, गोल्ड में हो सकता है, मनी में हो सकता है, हाउस में है, प्रॉपर्टी में है, फैक्ट्रीज है, बॉन्ड्स है, शेयर है, एक्सेट्रा है। तो ऐसे ऐसे आप मनी को in the form of wealth आप स्टोर कर सकते हो। But money being the most liquid all the assets of the above in the easily stored without any wastage. But इनमें से जो भी आपके पास वेल्थ है, यहाँ पे ऊपर जो आपके पास वेल्थ गिवन है, gold, money, house, property, factories, bond, share, इनमें से जो सबसे लिक्विड है, मोस्ट लिक्विड, जिसको आप बहुत इजीली कैश के फॉर्म में, कैश का जो फॉर्म है ही मनी, आप उसको इजीली यूज कर सकते हो विदाउट एनी वेस्टेज, ठीक है। आपका अगर कोई दस रुपए का नोट आपकी कहीं आपने सेव कर रखा है, आप दस साल बाद भी उस इन्फ्लेशन उसको खत्म कर देगा, बट वो दस दस रुपए का नोट खराब नहीं होगा, वो सड़ेगा नहीं, उसकी वैल्यू फिर भी एग्जिस्टेंस में रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे वही बात आ रही है, money being the most liquid of all the assets can be easily stored without any wastage. Okay, other assets like house, bond have to sell first to convert into money. इनका कहने का मतलब ये है कि वेल्थ जो है, वेल्थ जो है वो कैसे कैसे स्टोर हो सकता है, गोल्ड में स्टोर हो सकता है, हाउस में स्टोर हो सकता है, प्रॉपर्टी में स्टोर हो सकता है, फैक्ट्री में, बॉन्ड्स में, शेयर्स में, मनी में। बट जो मनी है वो क्विक आपका लिक्विड है, वो क्विक एसेट है आपका, ठीक है। बेशक हाउस भी एक एसेट है आपका, बट उसको आपको बेचना पड़ेगा कैश में कन्वर्ट करने, करने के लिए। गोल्ड भी एक वेल्थ है जो एक एसेट है, उसको आप कैश में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले आप बेचोगे, उसके बाद ही उसको कैश में कन्वर्ट करोगे। तो यहाँ पे बोला गया है कि जो मनी है In the cash form वो मोस्ट लिक्विड एसेट है, जो इजीली स्टोर हो सकता है कहीं पर भी और किसी भी पर्पस के लिए वो यूज हो सकता है। बट बार्टर सिस्टम में तो ऐसा पॉसिबिलिटी ही नहीं थी कि हम देख ही नहीं पा रहे थे बार्टर सिस्टम में कैसे हम स्टोर कर पाएँगे, क्योंकि वो गुड्स का जो नेचर है वो ही पेरिशेबल है, क्योंकि आप वहाँ पे वो सिर्फ जो पीरियड था वो कंजम्पशन पर्पस के लिए ज़्यादा लोग वहाँ पे करते थे, उन लोगों को इन्वेस्टमेंट पर्पस से कोई भी मतलब नहीं था उस टाइम, ऐसा बोला गया है। तो यहाँ पे बार्टर सिस्टम जो था वहाँ पे स्टोर ऑफ वैल्यू करना पॉसिबल नहीं था, बट यहाँ पर मनी ने इसको सॉल्व कर दिया है। फॉर्म्स ऑफ मनी, तो हम डिस्कस करने वाले हैं फॉर्म्स ऑफ मनी क्या होता है। पहला फॉर्म है मनी का जिसको हम बोलते हैं legal tender money. Legal tender money का मतलब है कि जो करेंसी, जो मनी गवर्नमेंट के ऑर्डर पे मार्केट में सर्कुलेट हो रही है। फॉर एग्जांपल 2016 ईयर में हमने क्या देखा था, ईयर, ईयर, ईयर 2016 में हम लोगों ने देखा था कि पाँच सौ रुपए का नोट और हजार रुपए का नोट गवर्नमेंट ने, मिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने बोला था कि ये अब लीगल टेंडर नहीं है। ठीक है, लीगल टेंडर नहीं है, इसका मतलब क्या था कि वो अब मार्केट में सर्कुलेट नहीं होंगे, गवर्नमेंट के ऑर्डर पे वो बंद हो चुके हैं। तो इसका मतलब है कि जो करेंसी गवर्नमेंट के ऑर्डर पे चलती हैं वो लीगल टेंडर मनी होती हैं। ओके, डेफिनेशन पढ़ लीजिए एक बार। Legal tender money is one in terms of which debts can be legally paid. It is offence to refuse to accept payment in legal tender money. ये गुनाह है अगर आप लीगल टेंडर मनी को एक्सेप्ट नहीं करोगे तो, ठीक है। और ये भी गुनाह है अगर आप लीगल टेंडर मनी जो करेंसी नहीं है लीगल टेंडर, अगर आप उसमें पेमेंट्स करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे एग्जांपल भी है, in year 2016 currency note of 1000 was again no legal tender money in India. हजार रुपए का नोट इससे पहले भी बंद हो चुका था, फिर एक और बार इसको लीगल टेंडर का जो है नहीं दिया गया अथॉरिटी, लीगल टेंडर ये नहीं रहा थाउजेंड रुपीज का नोट। ओके, सेकंड पॉइंट हमारा full bodied money. Full bodied money का मतलब क्या है, जो वन रुपीज का कॉइन है, जो वन रुपीज का जो कॉइन है वो जो मेटल है और जो उसकी वैल्यू है, मेटल और उसकी वैल्यू दोनों ही वन रुपीज है। फाइव रुपीज का जो कॉइन है, फाइव रुपीज का जो फाइव, जो फाइव रुपीज का कॉइन है उसका मेटल, जो फाइव रुपीज जिस, जो मेटल से बना है वो जो मेटल है और जो उसकी वैल्यू है वो दोनों सेम है। तो यहाँ पे इसकी डेफिनेशन पढ़ो, Its face value was equal to the real or intrinsic worth of the metal it contained. कि वर्थ और मेटल, वर्थ और प्रोडक्ट दोनों ही सेम वैल्यू के होते हैं। तो फुल बॉडीड मनी का मतलब ये होता है। ओके, नीचे लिखा हुआ है इसमें the rupee in India is available in the form of paper notes which have no intrinsic worth. Paper note की कोई इंट्रिंसिक वर्थ नहीं होती, ध्यान रखना, पेपर नोट की कोई भी इंट्रिंसिक वर्थ नहीं होती। बट इन that alternative हमारे पास अगर कॉइन है, कॉइन की एक इंट्रिंसिक वैल्यू है क्योंकि उसका जो मेटल वैल्यू है और उसका जो वर्थ है वो दोनों सेम है, जिसको बोलते हैं फुल बॉडीड मनी।
ओके, अब हमारा तीसरा फॉर्म है फिएट मनी। फिएट मनी बहुत ही ऐसा क्वेश्चन है जो एग्जामिनेशन में आ जाता है। फिएट मनी बहुत बार पूछा गया है CBSE ने, CBSE के एग्जाम्स में। तो फिएट मनी का मतलब क्या है, एक बार आप डेफिनेशन पढ़ लीजिए, आपको इजीली क्लियर हो जाएगा, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं टू हंड्रेड रुपीज का नोट है और कुछ कॉइन्स है। तो ये अब लीगल टेंडर है, मतलब लीगल टेंडर मतलब ये फिएट मनी है। फिएट मनी मतलब जो हम डेली यूज करते हैं वो फिएट मनी है। ऐसा ऐसा नहीं लिखना है कि जो डेली यूज करते हैं वो फिएट मनी है। इसकी एक डेफिनेशन है, वो लिख ले, देखते हैं एक बार। Fiat money is generally acceptable by public as medium of exchange and settlement of debts because of the legal order of the government. It includes all the notes and coins, but noted that bank checks are not fiat money. इन्होंने बोला गया है जो भी करेंसी, जो भी मनी हम लोग यूज करते हैं अपनी डेली लाइफ में, वो फिएट मनी है, क्योंकि फिएट मनी जो मनी है वो लीगल टेंडर है, गवर्नमेंट ने उसको अथॉरिटी दे रखी है कि मार्केट में वो सर्कुलेट हो। तो जो मार्केट में सर्कुलेट हो रही है एज अ लीगल टेंडर वो एक फिएट मनी है। तो फिएट मनी सब होती हैं, जो करेंसीज हम कॉइन्स यूज करते हैं, नोट्स यूज करते हैं, वो सब क्या है, फिएट मनी है। बट जो आप चेक यूज करते हैं ना, बैंक चेक, जो चेक इंस्ट्रूमेंट है, ये फिएट मनी नहीं होता है। ठीक है, यहाँ पे क्लियर कर लीजिए, cheques are not fiat money. Fourth point है हमारा हाई पावर्ड मनी। तो हाई पावर्ड मनी भी एक फॉर्म्स ऑफ मनी है, एक पार्ट है उस चीज का। तो हाई पावर्ड मनी क्या होता है, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे पॉइंट्स मेंशन है ए बी सी, कि हाई पावर्ड मनी वो मनी है जो currency held by the public है, जो करेंसी हम लोगों के पास है वो भी एक हाई पावर्ड मनी है। Cash reserves with the bank, जो रिजर्व्स कैश, जो रिजर्व्स एज ए डिपॉजिट्स हम बैंक्स में रखते हैं वो भी एक हाई पावर्ड मनी है। और थर्ड पॉइंट है इसमें cash reserves of the commercial bank with the RBI. अब कमर्शियल बैंक जो डिपॉजिट्स आरबीआई के पास रखती हैं, आरबीआई हमारे देश में सेंट्रल बैंक है, सभी को पता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हमारे देश में, इंडिया में सेंट्रल बैंक है। तो cash reserves of the commercial bank with RBI, cash reserves with bank, currency held with the public, ये तीनों ही हाई पावर्ड मनी है। सिंपल लैंग्वेज में हाई पावर्ड मनी वो मनी है सर जो हम लोगों की जेब में है, जो बैंक के पास डिपॉजिट है, और बैंक का जो पैसा आरबीआई के पास डिपॉजिट है, वो तीनों क्या है, वो हाई पावर्ड मनी है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है बैंक मनी। बैंक मनी क्या होता है? बैंक मनी यहाँ पे मतलब है demand deposits of the public with the commercial bank. जो डिमांड डिपॉजिट्स है, जो चेकेबल डिपॉजिट्स है, जिनको आप चेक, चेक आप भरते हैं, उसको बैंक में क्या करते हैं, बैंक में आप जमा करते हैं और आप कुछ दिनों बाद वो जम, वो पैसा आपके अकाउंट में आ जाता है, क्रेडिट हो जाता है। तो बैंक मनी चेकेबल डिपॉजिट्स होती हैं, ठीक है। जो, जो भी पीपल है उसको अपने डिमांड डिपॉजिट्स पे कभी भी उसको विड्रॉ कर सकते हैं बैंक से। ओके, तो यहाँ पे हमने डिस्कस किया हाई पावर्ड मनी क्या होता है, बैंक मनी क्या होता है, पीछे हमने डिस्कस किया था फुल बॉडीड मनी क्या था, लीगल टेंडर मनी क्या था और फिएट मनी क्या था। तो there are five forms of money जो हमारे पास अवेलेबल है इस टाइम ट्वेल्थ के सिलेबस में, वो यही है वन टू थ्री फोर फाइव, पांचों की पांचों आपको एक्सप्लेन हो गई हैं।
Money supply and its measure. Money supply का मतलब क्या है? मनी सप्लाई एक बहुत इंपॉर्टेंट आपका कॉन्सेप्ट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। जो आपके एग्जामिनर्स हैं इस क्वेश्चन को हमेशा डालते हैं, मनी सप्लाई क्या होता है। तो सीखते हैं आज इसको। मनी सप्लाई क्या होता है? Money supply always refer to the amount of money held by the public in the economy at a point of time. फिर से पढ़िए, money supply always refers to the amount of money held by the public. यहाँ पे पब्लिक का जो है मेन फोकस जो है वो पब्लिक पे है, in the economy at a point of time. Public का यहाँ पे जो वर्ड है वो इसलिए यूज किया गया है, इस पब्लिक में हाउस होल्ड्स भी आते हैं, फर्म्स भी आती हैं, financial and non financial institutions भी आते हैं और आपका गवर्नमेंट भी आती है। ठीक है, तो money supply always refers to the amount of money held by the public in the economy at a point of time. In term of public are household, firms, institution other than banks and government. Okay, तो मनी सप्लाई एक स्टॉक कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट है और इसके कंपोनेंट्स क्या है? पहला है करेंसी। करेंसी में क्या आ गया? Rupee notes and coin held with the public. First point में ये बोला गया है कि जो मनी सप्लाई है इसमें करेंसी जो पब्लिक के पास है वो मनी सप्लाई का पार्ट है। करेंसी क्या होती है? रुपी नोट्स होते हैं और कॉइन्स होती हैं। सेकंड पॉइंट है demand deposits with the banks. Demand deposits क्या था? चेकेबल डिपॉजिट्स थी, जो पर्सन कभी भी अपने डिमांड पे विड्रॉ कर सकता है, अपने अकाउंट से मनी को विड्रॉ कर सकता है थ्रू चेक। ठीक है, डिमांड डिपॉजिट्स और करेंसी जो लोगों के पास है और जो बैंक के पास है। ठीक है, there are four measures of money supply given below. चार मेजर्स हैं जिनसे हम मनी सप्लाई को मेजर कर सकते हैं, M one, M two, M three, M four, जिसको हम आगे डिस्कस कर रहे हैं। एम वन मनी सप्लाई और नैरो सप्लाई। हम लोग डिस्कस करने वाले हैं मेजर ऑफ मनी सप्लाई का फर्स्ट पॉइंट जो है एम वन। यहाँ पे एम वन की डेफिनेशन है, एक बार डिस्कस कर लेते हैं। M1 is the narrow measure of money supply and it consists of the following items. M1 includes C plus DD plus OD. यहाँ पे C का जो फुल फॉर्म है वो है करेंसी, DD का जो फुल फॉर्म है वो है डिमांड डिपॉजिट्स और OD का जो फुल फॉर्म है वो है अदर डिपॉजिट्स। एक बार शुरू करते हैं इसको C से। C मतलब currency, currency held with the public. हमने डिस्कस किया था कि जो करेंसी होती है वो in the form of notes होते हैं, in the form of coins होती हैं। तो यहाँ पे currency held with the public, it include rupee notes and coins in circulation, कि जो भी पब्लिक के पास जो करेंसी है वो यहाँ पे नोट्स में है और कॉइन्स में है, वो सर्कुलेशन में भी है। ठीक है, दूसरा पॉइंट है डीडी। डीडी का यहाँ पे मतलब है डिमांड डिपॉजिट्स। तो डीडी का मतलब है डिमांड डिपॉजिट जो कि बैंक्स के पास होते हैं, जैसे कि हमने डिस्कस कर रखा है पीछे कि चेकेबल डिपॉजिट जो होते हैं वो डिमांड डिपॉजिट्स होते हैं। ठीक है, तो पहला यहाँ पॉइंट था करेंसी जो कि लोगों के पास है in the form of cash, in the form of sorry in the form of coin, in the form of notes. और डिमांड डिपॉजिट्स क्या हैं? जो चेकेबल डिपॉजिट्स हैं जो बैंक से विड्रॉ कर लिए जाते हैं और ट्रांसफर किए जाते हैं पेमेंट्स करने के लिए एक बैंक से दूसरे बैंक में, तो वो डिमांड डिपॉजिट्स हैं। तीसरा पॉइंट है अदर डिपॉजिट्स। इस पॉइंट में अदर डिपॉजिट बहुत मेन पॉइंट है क्योंकि अदर डिपॉजिट्स में हम लोग बात करते हैं other deposits with RBI, Reserve Bank of India, जो कि इंडिया का सेंट्रल बैंक है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, जो कि इंडिया सेंट्रल बैंक है वो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो यहाँ पे other deposits with Reserve Bank of India, हमारे सेंट्रल बैंक जो हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास भी कुछ डिमांड डिमांड डिपॉजिट्स होते हैं जो कि हमारे देश के नहीं है, वो किसी और देश के हैं। जस्ट लाइक वर्ल्ड बैंक का कुछ डिपॉजिट है जो रिजर्व बैंक के पास है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का कुछ डिपॉजिट्स है, आईएमएफ का कुछ डिपॉजिट है जो रिजर्व बैंक के पास है, फॉरेन सेंट्रल बैंक्स जो फॉरेन कंट्रीज के सेंट्रल बैंक्स हैं उनका कुछ डिपॉजिट्स है जो हमारे देश के पास है, हमारे देश के reserve reserve bank of India के पास है। फॉरेन गवर्नमेंट्स फॉरेन गवर्नमेंट्स का कुछ डिपॉजिट्स हैं जो रिजर्व बैंक के पास है। तो ये सारे डिपॉजिट जो हैं वो अदर डिपॉजिट्स विद आरबीआई में हम लोग कैलकुलेट करते हैं। और कुछ इंस्टीट्यूशंस है जो कि हमारे देश में है, नाबार्ड, आईएफसीआई, आईडीबीआई, ये जो इंस्टीट्यूशंस है इनका जो पैसा है वो भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास है, उसको भी हम एज अदर डिपॉजिट्स हम काउंट करते हैं। तो यहाँ पे M1 जो मनी सप्लाई है, मेजर ऑफ मनी सप्लाई है, इसमें आइटम्स क्या क्या आ गए? Currency held with the public in circulation जो कि है करेंसी नोट्स में और कॉइन्स में। एक डिमांड डिपॉजिट्स है, डिमांड डिपॉजिट्स चेकेबल डिपॉजिट्स है जो ट्रांसफर करे जाते हैं और विड्रॉ करे जाते हैं पेमेंट्स करने के लिए। और अदर डिपॉजिट्स क्या हैं आपके पास? अदर डिपॉजिट्स आरबीआई के पास हैं जो दूसरे वर्ल्ड बैंक्स के हैं, दूसरे फॉरेन कंट्रीज के जो सेंट्रल बैंक्स हैं उनके हैं, फॉरेन गवर्नमेंट्स के हैं, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के जो कुछ डिमांड डिपॉजिट्स हैं। तो ये सब हमारा M1 के अंदर काउंट होता है।
तीन ऐसे और मेजर हैं जिन्हें हम जानते हैं M2, M3 और M4 के नाम से। तो चलिए डिस्कस करते हैं M2। M2 क्या है? M2 is a narrow concept of money supply than M1। अब M1 के बाद जो आता है वो M2 है। यहाँ पे M2 क्या कंसिस्ट करता है अपने अंदर? M2 consist करता है M1, जो हमने पीछे डिस्कस किया है पूरा M1 C plus D D plus O D M2 के अंदर आता है, plus saving deposits with the post office saving bank. अब पोस्ट ऑफिस जो होते हैं वो भी आ, कुछ डिपॉजिट्स अकाउंट्स क्रिएट करते हैं, जस्ट लाइक सेविंग डिपॉजिट्स और फिक्स पीरियड डिपॉजिट, ठीक है, फिक्स टाइम के लिए डिपॉजिट कर सकते हो आप पोस्ट ऑफिस में, सेविंग डिपॉजिट्स कर सकते हो। तो यहाँ पे जो हम काउंट कर रहे हैं वो है saving deposits with post office saving banks. Okay, तो M2 consist of M1 जो हमने प्रीवियस पढ़ा था M1, M1 plus saving deposits with post office saving bank, और पोस्ट ऑफिस के साथ जो भी सेविंग्स अकाउंट हमने खोल रखा है वो वाला पार्ट मनी सप्लाई 2 के अंदर वो काउंट होता है। Okay, next is M3। M3 money supply एक ब्रॉड कॉन्सेप्ट है, ध्यान रखना, नैरो कॉन्सेप्ट आपका M1 है और ब्रॉड कॉन्सेप्ट आपका M3 है। यहाँ पे M, M3 के बारे में क्या बात करी गई है? M3 is a broad concept of money supply than M1 and M2, कि M1 और M2 से भी ब्रॉड है M3। कैसे? क्योंकि M3 के अंदर आपके अंदर क्या क्या आ रहा है? M1 आ रहा है plus time deposits with bank. आपका M1 पूरा इंक्लूड है। M1 के अंदर क्या आता था? C plus D D plus O D, currency held with the public, demand deposit with banks, other deposits with RBI, वो तो आता ही आता है M3 के अंदर, प्लस में time deposits with banks. Banks के पास जितना भी टाइम डिपॉजिट है, जो लॉन्ग टर्म डिपॉजिट्स है बैंक्स के पास, पास फिक्स फिक्स पीरियड के लिए जो डिपॉजिट किया गया है बैंक्स में तो वो भी इसके अंदर इंक्लूड होता है M3 के अंदर वो भी डिपॉजिट होता है। नेक्स्ट क्या है आपका M4 अब M4 क्या होता है? M4 includes all the items of the M3 in addition to the total deposits with the post office saving banks. M4 is the broad concept of money supply. अब M1 भी एक ब्रॉड कॉन्सेप्ट है मनी सप्लाई का, ठीक है? M M4 के अंदर आपका क्या क्या आ रहा है? M4 के अंदर आपका M3 total आ रहा है। M3 के अंदर आपका M1 भी था, ठीक है? ध्यान देखिए यहाँ पे चीज देखिए कि M4 के अंदर M3 आ रहा है और M3 के अंदर M1 भी है, तो ऑफकोर्स ये ब्रॉड तो हुआ, इसके अंदर एडिशन होते गए। M3 तो है, M3 plus total deposits with post office saving organisation. Post office के पास जितना भी टोटल डिपॉजिट है in the form of saving deposit, in the form of fix time period के लिए जो डिपॉजिट किया गया है, दोनों डिपॉजिट को मिला के जो भी पोस्ट ऑफिस के पास डिपॉजिट है प्लस में M3, M3 भी इसके अंदर ही है, तो M4 is the M3 plus total deposits with post office saving organisation. Thank you so much, आप मेरी वीडियो में एंड तक बने रहे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और स्क्रीन पर दिए गए दो क्वेश्चंस का आंसर कमेंट बॉक्स में प्लीज जरूर कीजिएगा। आप मुझसे अगर सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, हैंडल Vishal Das Classes के नाम पे। Thank you so much.